Hello students of class nine, आज मैं आप लोगों के लिए chemistry के first chapter the matter in our surrounding से थर्ड वीडियो पार्ट बनाने जा रहा हूँ। इससे पहले मैं दो वीडियो बना चुका हूँ, अगर उसे आप लोग नहीं देखे हैं तो इसे समझने से पहले उसे ज़रूर देख लीजिएगा। उसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा। ओके, तो आज हम थर्ड पार्ट में property of particles of matter के विषय में डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसे आप लोग जानते भी हैं कि जो मैटर होते हैं, matter is made up by very very small particles. तो पहली प्रॉपर्टी इसका हो जाएगा the particles of matter are very very small, ये बहुत छोटे होते हैं। दूसरा है इसका property the particle of matter है स्पेस बिटवीन देम, कि उनके बीच में मॉलिक्यूलर या एटॉमिक मॉल स्पेस पाए जाते हैं। ठीक है, थर्ड है the particles are continuously moving. किसी भी सब्सटेंस का जो पार्टिकल्स होते हैं ये हमेशा ऑल टाइम मोशन स्टेज में होते हैं। बट आप कह सकते हैं कि जो सॉलिड होते हैं, सॉलिड में देखने में तो नहीं लग रहा है कि मूवमेंट कर रहे हैं, बट ये भी करते हैं, ये वाइब्रेट होते हैं अपने ही मेन पोजीशन पे टू एंड फ्रो वाइब्रेट होते रहते हैं। बट लिक्विड गैस में आप देखते ही हैं कि जैसे कोई भी गैस है तो वो डिफ्यूज करती है one place to another place. क्यों? क्योंकि उसके जो एटम होते हैं वो क्या करते हैं, मूवमेंट करते हैं। ठीक उसी तरह फोर्थ प्रॉपर्टी ऑफ पार्टिकल्स है the property of matter attract to each other. जो उसके एटम होते हैं एक दूसरे को क्लोजली पैक होते हैं ड्यू टू अट्रैक्शन फोर्स। और फिफ्थ प्रॉपर्टी है उसका the moment of particles increase with increase temperature. अगर हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं किसी भी सब्सटेंस का, ठीक, तो उसके जो पार्टिकल्स हैं उनका भी मूवमेंट इंक्रीज करता है। तो इस तरह से जो फाइव प्रॉपर्टी है इसे हम एक्सपेरिमेंट के थ्रू समझ, समझाना चाहते हैं। जैसे पहली प्रॉपर्टी को हम ले रहे हैं, पहली प्रॉपर्टी है the particles of matter are very very small. इसे कैसे आप प्रूव करेंगे कि इसके जो पार्टिकल्स हैं बहुत ही सूक्ष्म और टाइनी होते हैं। तो इसे समझाने से पहले हम एक एक्सपेरिमेंट आपको बताना चाहते हैं बाय दिस फिगर। जैसे अगर हम ले ले रहे हैं, एक बीकर लेंगे, बीकर में हम वाटर ले लिए, ठीक है, इस वाटर के अंदर हम पोटेशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल डालेंगे। जैसे आप देख भी रहे हैं इस बीकर के अंदर वाटर है, वाटर में हम स्पून में पोटेशियम परमैंगनेट के क्या है क्रिस्टल रखे हैं, इसे इसमें हम डाल देंगे। तो आप लोग जानते हैं कि पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर जब किसी भी मतलब जब वाटर में सॉल्युबल होता है तो एक कलर देता है, मतलब रेड कलर हो जाएगा पूरा जल ही, ठीक है। अब जो ये रेड कलर है इसमें से हम फोर टेस्ट ट्यूब के अंदर एक्सपेरिमेंट करेंगे लेकर के। जैसे फर्स्ट, सिर्फ इसमें से बीकर के अंदर से five M L solution take करेंगे in the first test tube. First test tube में कितना ऐड करेंगे, फाइव एम एल, ठीक। अब इसके अंदर हम फिर five M L water add करेंगे। जब five M L water add करेंगे तो इस, इसमें वाटर डालते ही कुछ सॉल्युबल हो जाएगा उसमें, अर्थात जो इसका पहला कलर था फर्स्ट टाइम बीकर के अंदर वो कुछ लाइट हो जाएगा इसके कंपैरिजन में, ठीक। अर्थात हम कह सकते हैं कि जब हम water five M L solution में five M L water mix किए तो ये टोटल वाटर ही क्या हुआ, ये भी फिर कलरफुल हो गया। मतलब जो हमारा के एम एन ए फोर के पार्टिकल्स थे ये फिर इसमें क्या हुए, स्प्रेड कर गए, फैल गए। फिर अभी सेकेंड टेस्ट ट्यूब में से five M L solution add करेंगे थर्ड टेस्ट ट्यूब में, ठीक, और उसमें फिर हम five M L water add करेंगे। जब five M L water add करेंगे तो फिर चेक करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, आप ये देखेंगे कि फिर ये जो five M L water add किए हैं ये फिर कलरफुल हो गया, बट इसके कंपेरिजन में सेकेंड टेस्ट ट्यूब के उसका कलर क्या होगा, थोड़ा लाइट होगा, हल्का होगा, लेकिन ये पूरा वाटर क्या होगा, कलरफुल हो जाएगा, ठीक। और लास्ट में फिर इसमें से हम five M L solution take करेंगे फोर्थ टेस्ट ट्यूब में और उसमें फिर फाइव एम एल वाटर अलग से डालेंगे। और फिर हम देखेंगे जो लास्ट में फोर्थ टेस्ट ट्यूब में हम के एम एन ओ फोर का सोल्यूशन डाल रहे हैं फाइव एम एल वाटर में, ये क्या है, ये भी कलरफुल हो गया, बट इन सब फर्स्ट सेकेंड थर्ड के कंपेरिजन में लाइट अप है, हल्का, लेकिन ये पूरा वाटर क्या है, लाइटेड है। लाइटेड होने का रीजन क्या है, रीजन यही है कि जो हमारा के एम एन ए फोर क्रिस्टल के पार्टिकल्स हैं जो कलर दे रहे हैं टेस्ट ट्यूब के अंदर, वो फैलते जा रहे हैं, फैलते जा रहे हैं, फैलते जा रहे हैं, मतलब इसमें स्प्रेड होते चले गए। इससे प्रूव हो रहा है कि इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वेरी वेरी स्मॉल होते हैं, ठीक है। अर्थात लास्ट में हमारा प्रोसीजर ऑब्जर्वेशन के बाद कंक्लूजन निकलता है कि the water in first test tube is still coloured so that there must be large number, ठीक है, large number of tiny particles in just one crystal K M N O four. अगर के एम एन ओ फोर का एक क्रिस्टल है तो उसमें बहुत से टाइनी पार्टिकल्स हैं जो हमेशा क्या है, सेपरेट हो, फैलते चले जा रहे हैं, स्प्रेड होते चले जा रहे हैं, स्प्रेड होते चले जा रहे हैं, कलर देते चले जा रहे हैं। इससे प्रूव होता है कि particles of matter are very very small. ये तो फर्स्ट प्रॉपर्टीज मैं आपको शो किया, ठीक है। सेकेंड प्रॉपर्टी को शो करने के लिए सेकेंड एक्टिविटी देख लीजिए, जैसे the particles of matter है स्पेस बिटवीन देम, तो उनके बीच में क्या है, स्पेस होता है। तो इसे अगर आपको प्रूव करना है एक्सपेरिमेंट के थ्रू, तो जैसे हम we take a glass, एक ग्लास ले लीजिए शीशे का, ठीक है, या कोई भी ग्लास ले लीजिए, ठीक, इसमें वाटर भरिए और इसे मार्क कर लगा लीजिए इसके लेवल को, जो वाटर लेवल है या उसका जो वॉल्यूम है उसको मार्क लगा लेंगे। ठीक, नोटिस कर लिए। तो इसमें वाटर है, क्या है, वाटर। अब इस पर हम मार्क लगा लिए कि यहाँ तक हमारा क्या है, जल है। इसके अंदर अब हम शुगर मिलाएंगे या सॉल्ट मिलाएंगे। ठीक है, सॉल्ट मिलाइए। जैसे ग्लास है, इसके अंदर वाटर है, इसमें 50 ग्राम, 50 ग्राम हम सॉल्ट मिलाएंगे। जब सॉल्ट ऐड कर देंगे इसमें तो फिर इसे हम डिजॉल्व कर देंगे, इसे हिला देंगे, stir it by glass rod. Glass rod से इसे स्टाइल कर लीजिए। स्टाइल करने के बाद फिर हम देखेंगे कि जो हमारा लेवल था, जो लेवल था किसका, वाटर का, वो उसी लेवल पे है। जो इसकी हाइट थी वही हाइट इसकी है, इक्वल है, इक्वल हाइट की है। तो इक्वल हाइट शो कर रहा है। आखिर में जो हमारा 50 ग्राम्स सॉल्ट डिजॉल्व हुआ वो कहाँ गया? इसका मास तो इंक्रीज करेगा बट वॉल्यूम नहीं इंक्रीज कर रहा है। इंक्रीज न करने का मतलब वो कहाँ चला गया? गया कहीं नहीं बेटा, वो गया कहाँ है? जो हमारा वाटर है, वाटर के जो मॉलिक्यूल होते हैं उनके बीच में जो खाली स्थान होता है, स्पेस होता है, तो जो हमारे सॉल्ट के या शुगर के क्रिस्टल होते हैं उनकी साइज उससे भी छोटी होती है। ठीक है, वो आकर के इन्हीं के बीच में पैक हो जाते हैं ऐसे। ठीक है, तो सॉल्यूशन का जो डेंसिटी है वो तो बढ़ जाएगी, ठीक है, बट उसका वॉल्यूम नहीं बढ़ेगा। ओके, तो इससे प्रूव होता है जब वॉल्यूम नहीं बढ़ा तो इसका मतलब उसके बीच में खाली स्थान था, स्पेस बिटवीन देम था, जिसमें इसके सॉल्ट के क्रिस्टल क्या हुए, जा करके फिलअप हो गए। इससे भी प्रूव होता है, कंक्लूजन निकलता है क्या कि the particles of matter है space between them, space between them. इस तरह से सेकेंड प्रॉपर्टी बता दिए। अब थर्ड प्रॉपर्टी हमारा है, I request you to pause this video and make notes. तो इस तरह से बेटा जो हम फर्स्ट सेकंड बता दिए, सेकंड में जो लास्ट में बताया हूँ कि the property, the particles of matter have space between them. तो इसमें जैसे अभी हम सॉल्ट और वाटर को मिक्स करके वॉल्यूम के अकॉर्डिंग एक्सपेरिमेंट के थ्रू समझाए हैं, तो यही जो खाली स्थान होते हैं इसमें इसके एटम्स क्या होते हैं, फिलअप हो जाते हैं। ठीक है, अब हम थर्ड प्रॉपर्टी पे चलते हैं। Third property of particles, the particles are continuously moving. I show it by this experiment. जैसे हम एक ग्लास ले रहे हैं, एक ग्लास वाटर, ओके, ठीक है, कांच शीशे की ग्लास है। क्यों? क्योंकि इसमें आपको दिखाई देगा जल। ये ट्रांसपेरेंट मटेरियल का बना होता है। ठीक है, इसमें जल हम भर लिए। करना क्या है कि जो इस बीकर है, बीकर के अंदर हम कलर डालेंगे। सपोज that मान लीजिए के एम एन ए फोर का एक छोटा सा टुकड़ा या कोई भी डाई इसमें हम मिक्स कर सकते हैं। मान लीजिए के एम एन ओ फोर ही डाल दिए। ठीक, जब हम के एम एन ओ फोर डालेंगे, ठीक, तो इसका नेचर होता है बेटा क्या, उसमें डिजॉल्व होना, और डिजॉल्व होने के बाद ये क्या करेगा, कलर देगा। तो जब कलर देगा तो आप इसमें क्या ऑब्जर्व करेंगे, देखिए you observe that the crystal या particles of K M N O four dissolve in water, ये सब इसमें डिजॉल्व होना शुरू हो जाएंगे। ठीक, तो जब डिजॉल्व होना शुरू हो गया तो जैसे कोई भी यहाँ पे कलर है या के एम एन ओ फोर है, ठीक है, जब हम डाल दिए तो के एम एन ओ फोर है, के एम एन ओ फोर, तो जब इससे वाटर के पार्टिकल्स क्या होते हैं, आके टच होते हैं, वो कलरफुल हो जाएंगे। और कलरफुल होंगे तो वो तो वहीं रहना चाहिए, बट वन प्लेस पे रेस्ट स्टेज में नहीं रहते हैं, वो इसमें क्या करते हैं, ऐसे मूवमेंट करना शुरू कर देंगे, ऐसे ऐसे। आप देखेंगे लास्ट तक इसमें लाइनिंग बनना शुरू हो जाती है कलरफुल, और लास्ट में ये जो पूरा हमारा बीकर का जो वाटर है, ठीक है, ये पूरा का पूरा कलरफुल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये कलर हो जाएगा, कलर्ड, ये कलर्ड हो जाएगा। जब ये कलर्ड हो गया तो इससे शो हो रहा है कि जो पार्टिकल्स हैं of matter it is continuously moving, ये हमेशा क्या होते हैं, कंटिन्यूअस मूविंग करते रहते हैं। इसके और भी एग्जाम्पल हैं, जैसे हम लोग घर पे अगरबत्ती, एसेंट स्टिक क्या करते हैं, जलाते हैं, तो देखते हैं ना जो उसकी स्मेल होती है वो डिफ्यूज होकर के one place to another place पहुंचती रहती है। जैसे हम लोग अदर रूम में हैं और मदर हमारी दूसरे रूम में, जैसे जो हमारा वर्शिप रूम होता है, पूजे का घर होता है, उसमें पूजा करें तो उसका स्मेल वहाँ तक पहुँचता है, है ना। तो इससे क्या प्रूव हो रहा है कि जो टाइनी पार्टिकल्स हैं ये मूवमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो इसे गैस में तो ऑब्जर्व कर लिए आप, लिक्विड में भी मैं बता दिया, लेकिन जो हमारा सॉलिड होता है, सॉलिड में इसे ऐसे नहीं शो कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो भी मूवमेंट करते हैं, लेकिन उनका जो मोशन होता है वाइब्रेशन के फॉर्म में होता है, सिर्फ अपने मीन पोजीशन पे ही मूवमेंट करते रहते हैं। ओके, अब फोर्थ प्रॉपर्टी हम समझाने जा रहे हैं। फोर्थ प्रॉपर्टी क्या लिखे थे? हाँ, the movement of particles increase with increase in temperature. The movement of particles increase with increases the moment of particles increase with increase in temperature. अगर हम किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर क्या करें, राइज अप कर दें, बढ़ा दें, तब क्या देखेंगे, जो उसके अंदर सॉल्युबिलिटी पावर होता है वो बढ़ जाता है। जैसे हम लोग घर पे ही देखें हैं, जैसे शादी विवाह पड़ता है ना, तो घर पे जो हलवाई लोग होते हैं क्या करते हैं, देखते हैं सॉल्यूशन बनाते हैं, छेना बनाने के लिए शुगर का सॉल्यूशन बनाते हैं। तो अगर सॉल्यूशन बना रहे हैं, सपोज that मान लीजिए कोल्ड वाटर है, है ना, क्या है, कोल्ड वाटर है, और एक में क्या है, इसमें हॉट वाटर है, या इसी को ले लीजिए कोल्ड वाटर को ही। अगर कोल्ड वाटर है ये, इसमें वाटर है और इसमें हम सॉल्ट डाल दिए या शुगर डाल दिए, प्लस शुगर, ठीक। तो अगर कोल्ड वाटर, कोल्ड वाटर में अगर हम डाल रहे हैं शुगर को, तो आप देखेंगे कुछ शुगर तो डिजॉल्व होता है, लेकिन उसके बाद क्या होता है, वो स्टॉप हो जाएगा, जल्दी नहीं घुलेगा। तो वो लोग क्या करते हैं, देखते हैं ना, इसे चूल्हे के ऊपर फर्नेस पे रख करके क्या करते हैं, हीट देते हैं, इसे हीट करेंगे। और जब हीट करते हैं तो जो शुगर है इसके अंदर, ये बहुत फास्टली इसमें क्या होता है, डिजॉल्व हो जाता है, अर्थात ये शुगर सोल्यूशन बना लेता है। क्या बनाता है, सैचुरेटेड शुगर सोल्यूशन, मतलब पूर्ण रूप से इसमें अब वो डिजॉल्व हो गया है ना। तो इस तरह से जब हम हीट देते हैं, इसका टेम्परेचर राइज अप करते हैं, ठीक है, तो जो पार्टिकल्स का मूवमेंट है ये इंक्रीज कर जाता है, ये भी बढ़ता है, तभी तो इसमें घुल गया। या कभी-कभी आप देखें हैं, जैसे कोई भी चीज़ हमें डिजॉल्व करना होता है, अधिकतर घुलता नहीं तो हम उसको क्या करते हैं, हीट करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम टेम्परेचर इंक्रीज करके उनके मूवमेंट को क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। और फिफ्थ प्रॉपर्टी है क्या वही, the particles of matter attract each other, the particles of matter attract each other, एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। इसे भी एक्सपेरिमेंटली देख लीजिए। तो जब हम एक्सपेरिमेंटली इसे चेक करते हैं एक्सपेरिमेंट के थ्रू, जैसे सपोज दैट मान लीजिए अगर हमें ये देख रहे हैं घरों पे जल के लिए टोटी लगी रहती है, ठीक है, अगर यहाँ से इसको हम घुमा देते हैं तो जल यहाँ गिरने लगता है, है ना। तो जैसे इसे हम आपको समझाना ये चाह रहे हैं कि जैसे यहाँ पे आप अपनी उंगली लगा दीजिए बीच में, ठीक, अगर यहाँ से वाटर गिर रहा है, क्या हो रहा है, वाटर गिर रहा है, तो उंगली लगाते ही ये दो पार्ट में बढ़ जाएगा, ठीक है। तो जब दो पार्ट में बटेगा, ऐसे ऊपर से तो आ रहा है लेकिन बीच में उंगली लगा दिए, ठीक, तो ये जब फिंगर के पड़ने पे ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, ऐसे एक इधर से और एक इधर से, ऐसे। अब फिर आप देखेंगे कि जस्ट नीचे जाने के बाद फिर ये यूनिफॉर्म में आ जाएगा, फिर ये नीचे गिरना शुरू हो गया। मीन्स इट मीन्स ये हम समझाना चाह रहे हैं आपको कि जैसे जो वाटर के पार्टिकल्स हैं या मॉलिक्यूल्स हैं, जब इसे हम डिवाइड कर दे रहे हैं, लेकिन जब फिर ये आपस में एक दूसरे के नज़दीक आ रहे हैं तो फिर आपस में क्लिंक हो जा रहे हैं। क्लिंक होने मीन्स जुड़ जाना, आपस में मिल जा रहे हैं, ठीक है, मिल करके फिर नीचे जा रहे हैं, अर्थात इसके बीच में यहाँ क्या हो रहा है, अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है। कौन सा फोर्स लग रहा है, अट्रैक्शन, ये अट्रैक्ट हो रहा है, तो अट्रैक्शन फोर्स का जो रहा है इसके अंदर। तो जो अट्रैक्शन फोर्स है इसके थ्रू जो पार्टिकल्स ऑफ मैटर हैं इनके बीच में फोर्स लगता है, जिससे कोई भी सब्सटेंस है आपस में बंधे रहते हैं, जैसे सॉलिड है, लिक्विड है, गैस है, है ना। लेकिन गैस के बीच में लगने वाला फोर्स सबसे लेस होता है। देखिए जो अट्रैक्शन फोर्स हुआ सॉलिड में क्या है, ग्रेटर होता है, फिर इससे लेस लिक्विड में होता है, सबसे लेस या न के बराबर किसमें होता है, गैस में। इस तरह से ये डिक्रीज होता है अट्रैक्शन फोर्स। इस तरह से जो मैटर है इसकी प्रॉपर्टी मैं बाय एक्सपेरिमेंटली आप लोगों को समझा दिया हूँ। अब मेरा नेक्स्ट पॉइंट आएगा Classification of matter. ठीक है, तो I requested you to pause this video and make notes. In next video we will discuss about the classification of matter. So thank you for watching this video.